एक बार फिर से स्वागत आपका सिंग अटर जोन के नए एपिसोड में आपनी अक्सर मेरे अपडेट्स में देखा हूं कैसे मैं होंडा टू वीलर्स को थम्स डाउन करता रहता हूं कि भारत में इतना बड़ा सेग्मेंट होने के बावजूद भी इतना सेल फिगर होने के ब मार्च मंथ में मार्च 2020 में एक इलेक्ट्रिकल स्कूटर को पेटेंट करवाया है लेकिन यह वो नहीं है जिसका हम सभी भारतिये बेसब्री से इंतिजार कर रहे थे मीन्स यह एक्टिवा बेस इलेक्ट्रिकल स्कूटर नहीं है यह जो होंडा का ग्लोबल मोडल है PCX उसी स्कूटर है और जैसे कि हमें कुछ इन फोडो से क्लिर होता है कि यह टू बैटरी पैक अंडर सीट इसमें रहेंगी और मार्च मंत में इसमें पेटेंट फाइल किया था 2020 में लेकिन जैसे हम जानते है PCX के बारे में जो इसका डिजाइन जो बैटरी पैक जो इसके अधर फ की प्लानिंग है सिरीज बाताब इसका प्राइस जो बजाज चेतक है एथर है या टीवेस आई क्यूब है उनसे कहीं ज्यादा रहेगा अच्छा तो यही होता कि जो हम सभी इतिजार कर रहे थे कि एक्टिवा का इलेक्टिकल वर्जिन आएगा मास केल पर इसको बनाते नो वैसे भी जो जो अपकमिंग भी एक्टिवा है यह सेवंटी प्लस इसका प्राइस जा रहा है तो बिल्कुल अगर और थोड़ा सा पंद्रबीज जा डालकर अगर हमें एक एलेक्ट्रिकल स्कूटर मिल रहा तो मेरा मानना कहीं एक बहुत बड़ी सक्सेस होती होंडा के लि जा हिन्द